दोस्तो जनम पर्मारपत्र अगर आपको बनाना है तो उसके लिए आपको क्या गरना होगा तो दोस्तो आप जनम पर्मारपत्र बनाना आसान हो गया है आपको कहीं भी जाने की जरूत नहीं है आप घर बेठे अपने Mobile phone के मादम से आप अपने जनम परमारपत्र को बना सकते हैं उसका क्या process है पूरा process मैं इस वीडियो में बताया हुआ हुआ हूँ आप वीडियो को पूरा अंत तक देखे और जनम परमारपत्र कैसे बनाएंगे उसमें क्या-क्या डॉकूमेंट लगने वाले हैं सारा कुछ मैं इस वीडियो में बताया हुआ हूँ ठीक है तो आप वीडियो को देखके जनम पर्मारपत्र की फॉर्म अपलाई कर सकते हैं और घर बेठे अपना जनम पर्मारपत्र बना सकते हैं तो दोस्तो अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कर देना और साथी साथ हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर लेना दोस्तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन या लैपटप में किसी भी एक ब्राउजर को ओपेन करना है और यहां पे आपको सर्च बॉक्स में टाइप कर देना है इसी crsorgi.in और आपको सर्च पे क्लिक कर देना है दोस्तो जैसे ही सर्च पे क्लिक करेंगे तो यहां पे देख सकते हैं कि सिविल रजिस्टेशन सिस्टम आपका ओपेन हो चुका है तो दोस्तो इसी वाले link पे आपको क्लिक करना है तो दोस्तो जैसे लिंक पे क्लिक करेंगे तो यहां पे आप देख सकते हैं कि birth and death registration का यहां पे portal ओबेन हो चुका है तो दोस्तो यहां पे आप देख सकते हैं कि इसी portal से आप अपना birth certificate को apply कर सकते हैं दोस्तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि यहाँ पर आपको देख लेना है यहाँ पर आपको नीचे चेक करना है कि यहाँ पर आपका राजय का नाम दिया हुआ है कि नहीं दिया है इसी लिस्ट में आप अपने राजय का नाम अपना चेक कर सकते हैं अगर इसमें आपका रा certificate बनाने के लिए दोस्तों यहां पे आपको login वाले option पे क्लिक करना है और यहां पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि journal public का option दिया है इसी वाले option पे आपको क्लिक करना है दोस्तों यहां पे क्लिक करेंगे तो यहां पे आप देख सकते हैं कि यहां पे आपको login करने के लिए आप से email id और mobile number पूछा जा रहा है तो दोस्तों यहां पे आप email id या mobile number डालके login कर सकते हैं ठीक है तो दोस्तों अगर आप इस portal पे पहली बार है तो दोस्तों यहां पे आपको सबसे पहले यहां पे आपको registration कर होंगे तो दोस्तों यहां पर आप अपना फर्स्ट नेम बरेंगे मीडिल नेम बरेंगे लास्ट नेम बरेंगे और दोस्तों यहां पर आप अपना जिंडर से कि इन इंडिया है और यहां पर आप अपना देख सकते हैं कि आप इंडिया चाहे तो इन इंडिया क्लिक करेंगे और यहां पर देख सकते हैं कि आपको आउटसाइड इंडिया दिया हुआ है तो दोस्तों अगर आप इंडिया के बाहर से तो यहां पर आउटसाइड इंडिय तो que बिल्डिंग नाम देना होगा ठीक है और यहाँ पर बना हाउस नंबर भरेंगे और ये अपना लोकलिटि यहाँ पर नेक्सट ऑप्ष्ट ऑपीश और दोस्तों यहाँ पर नेक्सट वाले उप्सन पर कलीक करना ऐथ दोस्तों यहां पर देख सकते हैं नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहां पर देख सकते हैं कि आधार नेंड नेशनोलिटी आपको यहां पर सिलेक करना है तो दोस्तों यहां पर अपना अधार नमबर भरेंगे और यहां पर डाल देंगे और यहां पर आधार नमबर भरके यहां पर capture code लगाना है और यहां पर next पर click कर देना है और दोस्तों यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर आपको verify mobile number का option दिया हुआ है तो यहां पर आपको mobile number भरना है और यहां पर send OTP पर click कर देना है तो दोस्तों यहां पर तोर पर किसी mobile number को डाला हुआ है और यहां पर दोस्तों आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे वहरिफाई कर देंगे आपका registration कंप्लीट हो जाएगा ठीक है और आपको फिर से login वाले option पर क्लिक कर लेना है ठीक है और आपको login कर लेना है तो आईए मैं आपको login करके बता दे रहा हूं तो दोस्तों यहां पर देख सकते हैं कि login पेज उपेन हो चुका है और यहां पर दोस्तों आपको mobile login पर कली करके login हो जाना है तो यहां पर आप जैसे login पर क्लीक करेंगे तो यहां पर देख सकते कि आप पोर्टल पे log कर सकते हैं ठीक है तो दोस्तों यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर आपका नाम दिया हुआ है तो दोस्तों यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर आपको चार स्टेप में आपको अपना बर्थ सर्टिफिकेट अप्लाई करना है तो दोस्तों यहां पर आपको फॉर्म भरने क वहां चुका है तो इस फॉर्म को आपको भरना है तो यहां पर देखने कि बर्थ रजिस्टेशन का प्ता दिया हुआ है तो दोस्तो tadiTIN लिःँच्ट अपको देने होगा तो यहां जनमतिति यहां पे भरेंगे ठीक है और यहां पर धूस्तों फिर से यहां पर confirm जनमतिति फेख करको का लेना है और यहां पर दोस्तों आपको और यहां पर आधार का और दोस्तों आपको अपना अधार नंबर भर देंगे ठीक है और दोस्तों यहां पर देखते हैं बच्चे का नाम नहीं रखा गया है यदि बच्चे का नाम नहीं है तो पर टिक करें दोस्तों अगर आपका बच्चे का नाम नहीं है तो यहां पर क्लिक कर सकते हैं ठीक है अ साना नाम यहाँ पर dwilt देंग यहाँ आपको दिया हुआ है ऐसेगल दिया हुआ है अपका नाम यहाँ आजाएगा ठीक है और दोस्तों यहाँ पर आपको मोबाइल भरने यहाँ इमेल इडि बच्चे के जनम का समय माता पिता का पता पूछा जा रहें को यहांपे इंडिया है या आउटसाइड इंडिया है और यहां पर आपको अपना राजे भरना है फिर है इसठीट भरना है याप लीँग कोड़ भरना है ठीक है और यहां पर अपना लोकल क robi भरेंगे फोस्ट-office बर सीर्द से आपका यहांपर पर्माणेंट ऊफ्टा पुछा जा रहा है तो अगर आपको यहां पके किलिक कर था जनम का अस्थान जन fire सено के समय माता-पिता के पता समान नहीं तो अगर समान नहीं तो आपको यहाँ पर चेक लगा देना है ठीक है तो दोस्तों अगर चेक लगा देंगे तो आपका जो पहले वाला एट्रेस है यहाँ पर कॉपी पेस्ट हो जाएगा नहीं फैच करके आ जाएगा ठीक है यहाँ पर आपको क्लिक कर देना और आपको वही पता है तो यहांपे आ जाएगा यानि सारड डेटा यहांपे आजाएगा एड्रेस आ चुका रहेगा ठीक है अर दोस्तों यहां पर देखे। कि father information देना है तो यहाँ पे दोस्तों आपको father relation per click करना है और यहाँ पर आपका जो भी है यहाँ भर लेंगे Hindu Muslim जो भी है यहाँ पर select कर लेना है ठीक है दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि father levels education पूछा जा रहा है तो दोस्तों यहाँ पर अपको अपने पिता जी का करते हैं यहां पर बता देना है और यहां पर आपको मदर इंफर्मेशन देना है माता जी का इजूकेशन बताना है जो भी आपके माता जी का यहां पर और इंफर्मेशन यानि अन्य सूचना यहां पर आपको भरने होंगे ठीक है दोस्तों यहां पर देख सकते हैं कि विवा के समय माता की आयू पूर्ण वर्सु में यदि एक से अधिक बार विवा हुआ हो तो प्रथम विवा की आयू लिखे यहां पर आपको एज भ मता का उम्र क्या यहां पे आपको बता देना है है जनम को बताना होगा ठीक है शितना भी आपके चनम के समय वजन आपको टाइब कर देना है ठीक है जोफन यहां पिदेख सकते हैं कि और तो यहां तो हमें यहां पर बताना है अपने ऊकॉर्डिंग यहां फर लेंगे ठीक है और दोस्तों यहां पर देख सकते हैं आपको सबसे पहले ğlफ यहाँ पर लेंगे ठीक है तो दोस्तों यहां पर क्लिक करना है और यहां पर देख सकते हैं कि जैसे ही next पर क्लिक करेंगे तो यहां पर आपका सारा data फैच होके आ जाए गा थीक है तो आपको अपना सारा data यहां पर पता नाम वगरा सारे details यहां पर अपना और माता-पिता का Undertatyल से यहां पर करा लेना है ठीक है यहां पर एक बार आपको चेक कर लेना है ठीक है और चेक करने के बाद दोस्तों यहां पर आपको फाइनली नेक्स्ट वाले ओप्शन पर क्लिक करना है दोस्तों आप यहां पर दोस्तों आपको दोनों लेंगविज चाहते हैं तो यहां पर बोध पर रहने देना है अन्य था हिंदी इंगलीज आप सिलेक कर सकते हैं ठीक है अगर दोनों चाहते हैं तो यहां पर आपको बोध पर सिलेक कर लेना है ठीक है और यहां पर दोस्तों फाइनली आपक को application for verification option पर क्लीक करना है दोस्तों यहां पर क्लीक करेंगे तो यहां पर आप देख सेते हैं कि यहां पर आपका reference number आ चुका है application नबर यहां पर मिल चुका है ठीक है आप का type बता दिया गया और यहां पर date आप बताये है कि आप की date में आप अपने form को चेक कर सकते हैं दोसतों आपका परिजात पर्माणपत्र कर सकते हैं और गर वीडियो में सहेर करन और साथ इसाथ चैनल को सबस्क्राइब कर लेना दोस्तों हमें दीजिए इजाज़त मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ तब तक के लिए बाज जहिन बंदे मातरम